कहते हैं चोर उचक्का चौधरी कुटनी भई प्रधान। अगर चोर उचक्के चौधरी बनेंगे और कुटनी प्रधान बनेगी तो फिर उस जगह का क्या हाल होगा। जैसा प्रजा की किस्मत खराब रहती है तो राजा बुरा निकलता है, लेकिन लोकतंत्र में जनता के पास एक शक्ति होती है कि वह अपने राजा को बदल सकती है। Nepal की जनता ने अगर जल्दी ही ऐसा नहीं करा तो Nepal को बहुत बुरे दिन देखने पड़ेंगे। Nepal के लोगों पर चीनी सैनिकों ने चलाए आंसू गैस, आखिर क्यों चलाया और ऐसा क्या करा था Nepal के लोगों ने जिसकी वजह से ऐसा कुछ हुआ। वहीं दूसरी तरफ क्या भारत की उत्तरी सीमा पर साठ हजार सैनिक चीन ने तैनात कर दिए हैं और भारत ने किस मिसाइल का परीक्षण करा जिसके बाद चीन बुरी तरीके से बौखला भी गया है और पराजित होने के निशाने पर भी आ गया है। चीन इस मिसाइल की वजह से बर्बाद ही हो जाएगा। इसके अलावे बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जैसा कि आप सभी को मालूम है, हाल ही में क्वाड की बैठक हुई थी। 6 अक्टूबर को क्वाड संगठन की बैठक हुई थी जिसमें जापान, Australia, भारत और अमेरिका के विदेश मंत्रियों ने हिस्सा लिया था। इस मीटिंग में अच्छी खासी बहस हुई और वह बहस सिर्फ और सिर्फ चीन पर केंद्रित थी। अमेरिका के विदेश मंत्री का कहना था कि पश्चिमी देशों ने दशकों तक चीन के बढ़ते हुए प्रभाव को नहीं देखा और नजरअंदाज करा, जिसकी वजह से चीन ने हमारी बौद्धिक संपदा को चुराया, हमारे खोज को चुराया, हमारे आविष्कारों को चुराया, यहाँ तक कि हमारे हथियारों के टेक्नोलॉजी को भी चुराया। और उसके बाद चीन आज ऐसा बन गया है जो न सिर्फ अपने पड़ोसियों के लिए एक बड़ा खतरा बन गया है, बल्कि लगभग दुनिया के हर देश के लिए बन चुका है। वहीं माइक पोम्पियो ने साफ करा कि भारत की उत्तरी सीमा पर चीन ने साठ हजार सैनिकों को तैनात कर दिया है और अब भारत को चीन से बातचीत करने का कोई भी फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि चीन ढीठ प्राणी है और वह कभी भी अपनी बात पर कायम नहीं रहेगा। यानी कि आने वाले समय में लड़ाई तो तय ही है। ऐसे में भारत को अमेरिका के साथ की भी जरूरत होगी। साथ ही साथ माइक पोम्पियो ने कहा कि क्वाड के चारों देशों को साथ आना होगा चीन नामक शक्ति के मुकाबला के लिए। वैसे अमेरिका की इस बात को भारत नजरअंदाज तो नहीं कर रहा है, लेकिन भारत की भी तैयारी चीन के सामने कुछ कम नहीं है। भारत धड़ाधड़ एक के बाद एक मिसाइलों की परीक्षण करता जा रहा है, जिसका तोड़ न तो चीन निकाल पा रहा है और न ही पाकिस्तान निकाल पा रहा है। क्योंकि पहले ऐसा होता था कि भारत सालों सालों बाद किसी किसी मिसाइल की परीक्षण किया करता था, जिसका तोड़ निकले या न निकले दुनिया को बताने के लिए पाकिस्तान जरूर कहता था कि हमने इसका तोड़ निकाल लिया है। लेकिन अब तो कहानी बदल गई है। सीमा पर हालात को देखते हुए भारत एक के बाद एक अलग-अलग टेक्नोलॉजी से बनी हुई मिसाइलों का परीक्षण करता जा रहा है, जिसकी वजह से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि चीन भी पूरी तरीके से चिंता में आ गया है। और अब भारत ने जिस मिसाइल को बनाया है वह चीन और पाकिस्तान दोनों को ही तबाह कर सकता है। 2015 में भारत ने एक मिसाइल प्रोजेक्ट को शुरू करा था जो कि बैलिस्टिक मिसाइल होना था, और इस मिसाइल की खासियत यह होनी थी कि यह ज़्यादा से ज़्यादा तबाही मचा सके और इसका निशाना बिल्कुल ही सटीक लगे। इस प्रोजेक्ट का नाम था प्रलय, लेकिन प्रलय मिसाइल का परीक्षण किसी न किसी वजह से टलता रहा। लेकिन अब जब चीन और भारत के बीच बहुत ही बुरे हालात हैं और ऐसा लग रहा है कि लड़ाई अब आगे ही रखी हुई है, भारत ने अपने हर हथियार का परीक्षण करना भी शुरू कर दिया है और उसकी तैनाती करनी भी शुरू कर दी है। इसी क्रम में प्रलय का परीक्षण किया गया। भारत को चीन को साधने के लिए एक ऐसे मिसाइल की जरूरत थी जो सटीक निशाने पर वार करे और साथ ही साथ बहुत बड़ी तबाही मचाए, और भारत का यह काम करेगा प्रलय मिसाइल। भारत ने वह चीज बना ली है। वैसे आपको बता दें, 12 से 15 तारीख तक बंगाल की खाड़ी में बहुत तरह के परीक्षण भारत कर रहा है और भारत की यह मिसाइल सचमुच में प्रलय मचाने वाली है चीन में। इसी वजह से इसका नाम भी प्रलय रखा गया है। सटीक निशाना लगाने के लिए इसकी रेंज को कम रखा गया है। इसकी रेंज 500 किलोमीटर है। वहीं 10 मीटर के आसपास की हर चीज को यह नेस्ता नाबूद कर देगा, यानी कि जहां वह गिरेगा उससे 10 मीटर के आसपास के क्षेत्र में कुछ भी नहीं बचेगा। वहीं Nepal की तरफ से आ रही है बड़ी खबर। चीन ने जो Nepal में किया है उसको देखने के बाद नेपाली जनता के होश उड़ गए हैं। प्रधानमंत्री Oli को भले ही फर्क न पड़े, लेकिन जनता को चीन की साथ का बहुत बड़ा फर्क पड़ रहा है और बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही है।
Oli सरकार गद्दी के मजे ले रही है, लेकिन जनता भुगत रही है। हाल ही में आपने सुना होगा कि हुमला इलाके में चीन ने अवैध घुसपैठ करी हुई है Nepal के और कई बिल्डिंगें बना रखी है। वैसे चीन ने उन बिल्डिंगों के पास लिख रखा है कि किसी भी नेपाली का यहाँ प्रवेश वर्जित है। जब यह खबर जांच अधिकारियों तक मिली तो जांच अधिकारियों ने बवाल मचाया और न्यूज़पेपर में ये चीजें छपने लगी, जिसके बाद दबाव में आकर Nepal सरकार ने एक जांच समिति का गठन किया और वही जांच समिति हुमला इलाके में पहुंची। नेपाली टीम, जिसका नेतृत्व नेपाली कांग्रेस के नेता जीवन बहादुर शाही कर रहे थे, जब हुमला में सीमा के स्तंभों की निगरानी के बाद लौट रहे थे तो चीनी सुरक्षा कर्मियों ने नेपाली टीम को निशाना बना लिया और निशाना बनाकर आंसू गैस के गोले दागे। चीन की बर्बरता का ताजा मिसाल देखने को मिला। चीनी सुरक्षा कर्मियों ने हमखा जिले के नमखा गांव में नगरपालिका के उपाध्यक्ष की निगरानी में पहुंची नेपाली टीम पर लगातार आंसू गैस के गोले दागने शुरू कर दिए। यह तो सिर्फ ट्रेलर था। चीन Nepal के साथ और भी बुरा बर्ताव करने वाला है। यह तो बस शुरुआत थी। Oli सरकार जिस तरीके से चीन के गोद में जाकर बैठी हुई है, उसका असर तो दिखेगा ही और वह दिखने भी लगा है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या Nepal अब चीन के चंगुल से बच पाएगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई न्यूज के साथ।